एयर होस्टेस की मौत पर सवाल,
और वो लड़की शेरनी थी, उसकी स्पिरिट शेर की स्पिरिट थी। वो ऐसा काम कर ही नहीं सकती है। वो वहां से नहीं कूदी है।
सुसाइड या मर्डर, रहस्यमय मौत के पीछे करोड़ों की डील,
इसका मैसेज आया कि he is because of him my life is going to go, मेरी ज़िंदगी ये ले रहा है आदमी, प्लीज़ इसको छोड़ना नहीं, ये आदमी रिस्पॉन्सिबल है मेरी लाइफ का।
बैंक अकाउंट से खुलेगा राज।
4 दिन बाद भी एक मिस्ट्री बनी हुई है एयर होस्टेस अनिस्या की मौत। हत्या के आरोपों से घिरा अनिस्या का पति सलाखों के पीछे पहुंच चुका है, लेकिन इस संदिग्ध मौत का पूरा सच सामने आना अब भी बाकी है। एयर होस्टेस के परिवार और दोस्तों ने दिल्ली पुलिस पर उठाए हैं संगीन सवाल।
इन तस्वीरों की तरह खूबसूरत याद बनकर रह गई दिल्ली की एयर होस्टेस अनीसिया बत्रा। अनीसिया की याद उनकी दोस्तों को रुला रही है।
था तो वो हमेशा बोलती, ओए अनीशिया नहीं अनीसिया। आज भी उसकी आवाज़ हमारे कानों में गूंज रही है। और वो लड़की शेरनी थी।
अनीसिया की रहस्यमय मौत को दिल्ली पुलिस भले ही पहली नजर में खुदकुशी मानकर चल रही है, लेकिन पुलिस की यह थियरी उनकी दोस्तों के गले से नहीं उतर रही है। अनीसिया के साथ एयरलाइंस में काम करने वाली दोस्तों का कहना है कि वो हालात से लड़ने वाली जिंदा दिल लड़की थी। वो इतनी कमजोर नहीं थी कि हार मानकर खुदकुशी कर ले।
आज भी उसकी आवाज़ हमारे कानों में गूंज रही है। और वो लड़की शेरनी थी, उसकी स्पिरिट शेर की स्पिरिट थी। वो ऐसा काम कर ही नहीं सकती है। वो वहां से नहीं कूदी है। ये जो भी हुआ है वो बिल्कुल गलत हुआ है और इसके लिए we want justice, we want justice for Anisiya.
मंगलवार को साकेत कोर्ट पहुंची अनीसिया की दोस्तों ने दावा किया कि वो अपनी जिंदगी की हर परेशानी उनके साथ शेयर करती थी और हमेशा परेशानियों से लड़ने की बात कहती थी।
ऐसे में वो भला सुसाइड कैसे कर सकती थी? अनीसिया की दोस्तों का आरोप है कि यह सुसाइड नहीं बल्कि एक सोची समझी हत्या है।
सबको बताया था कि वो उसके साथ बहुत टॉर्चर करता था, बहुत तंग करता था उसे और गालियां देता था उसे और पैसे के लिए तंग करता था।
शादी के बाद कब से ये सिलसिला शुरू हुआ जब परेशान करना शुरू किया?
दूसरे दिन से, तीसरे दिन से शुरू हो गया था जिस दिन वो हनीमून पे गए थे।
क्यों परेशान करता था? क्या वजह बताई, क्यों परेशान करता?
उसकी तकलीफ थी, वो मारता था, वो उसकी वो बहुत गुस्सा आता था उसे, हर चीज़ पे बहुत गुस्सा आता था और वो कभी भी ऐसा कुछ नहीं कर सकती थी। वो सबसे ज़्यादा हम सबसे, सारी औरतों से, इस इंडिया की, भारत की सबसे ज़्यादा स्ट्रांग औरत थी। वो उस आदमी से लड़ने के लिए तैयार थी, सब कुछ करने के लिए तैयार थी।
अनीसिया को 15 साल से जानती हूँ और वो लड़की इतनी स्ट्रांग थी, इतनी स्ट्रांग थी, हम लोगों को बोलती थी तुम लोग ये सब कैसे ले सकते हो, कैसे सहन कर सकते हो, fight it back, fight it back. और मैं ये बिलीव ही नहीं कर सकती वो लड़की कूदी है। उस लड़की को डेफिनेटली धक्का दिया गया है और उसको उस नोशन पे ड्राइव करा गया है जब वो इधर उधर भाग रही थी और वो भागी है वहाँ से, क्योंकि वहाँ मैंने सुना है फ्लावर पॉट भी गिरा हुआ था, सब कुछ गिरा हुआ था। जो लड़की भाग रही है और अपनी ज़िंदगी जीना चाहती है वो लड़की कूद नहीं सकती, उसको डेफिनेटली धक्का दिया गया है।
अनीसिया की दोस्तों का कहना है कि वो महिलाओं के अधिकारों की वकालत करती थी और डोमेस्टिक वायलेंस यानी घरेलू हिंसा के खिलाफ सोशल मीडिया पर कैंपेन चलाती थी। अनीसिया की जिस जिंदा दिली की बातें उसकी दोस्त कर रही हैं, उस जज्बे की गवाही दे रही हैं अनीसिया की फेसबुक पोस्ट। एक पोस्ट में अनीसिया ने लिखा था,
किसी भी तरह की प्रताड़ना झेलने और अपना खून जलाने की जगह आप खुद के अंदर देखो। अगर आप प्रताड़ित होती हैं तो आपको लड़ना चाहिए। ऐसी बहुत सी लड़कियां दोस्त मेरी फेसबुक लिस्ट में भी हैं। क्यों कोई आपके लिए ये लड़ाई लड़े जबकि आप खुद अपनी लड़ाई लड़ सकती हो।
अनीसिया की फेसबुक पोस्ट को पढ़कर यही लगता है कि वो लड़कियों को जुल्म के खिलाफ लड़ने की प्रेरणा देती थी। वो अपनी तमाम दोस्तों को पति या ससुराल वालों के हर टॉर्चर के खिलाफ आवाज उठाने को कहती थी।
वो जो औरत है, हर औरत के लिए वो लड़ी है, वो खुद लड़ी है, वो कभी भी अपनी जान नहीं ले सकती थी। बस ये बताया हमें कि वो अपनी जान नहीं ले सकती थी और कोई भी अपनी, वो 10 लोगों को पहले मारती फिर कहीं गिरती, लेकिन वो कभी कूदती नहीं। वो नहीं कूदी है, वो कभी भी नहीं कूद सकती।
अनिसिया की फेसबुक पोस्ट को पढ़कर कोई सोच भी नहीं सकता कि ऐसी जिंदा दिल लड़की कभी जिंदगी से हार मान सकती है। इसलिए उसकी दोस्तों को उसकी खुदकुशी की कहानी पर यकीन नहीं है। अनिसिया की संदिग्ध मौत के मामले में जो सबसे चौंकाने वाली कहानी सामने आई है वो कहानी है पति के टॉर्चर की। अनिसिया के भाई ने उसके पति मयंक पर लगाए हैं मारपीट करने के संगीन इल्जाम।
एयर होस्टेस अनीसिया बत्रा का भाई करण बत्रा बार बार यह इल्जाम लगा रहा है कि अनीसिया की रहस्यमय मौत के पीछे गहरी साजिश है। करण का आरोप है कि इसकी बहन की मौत के लिए जिम्मेदार है अनीसिया का पति मयंक। अनीसिया के भाई ने खुलासा किया है कि इन लोगों ने पुलिस को पहले ही लिखकर दे दिया था कि अगर अनीसिया को कुछ हुआ तो उसके लिए 3 लोग जिम्मेदार होंगे, पति मयंक, सास और ससुर।
मयंक ने मेरे खुद की मदर को भी मारा। तब मेरे फादर ने आके यहाँ पर इसी पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट लिखवाया कि अगर कि हस्बैंड उसको अब्यूज़ करता है, मारता है, और अगर हम सबको टेंशन था उसकी सिक्योरिटी का कि अगर कुछ हुआ, उसको फिजिकल हार्म आया तो ये 3 लोग रिस्पॉन्सिबल होंगे। ये 27 जून को इसी पुलिस स्टेशन में मेरे फादर ने एक रिपोर्ट वहाँ पर पूरा लेटर सबमिट किया है।
एयर होस्टेस अनीसिया बत्रा के भाई करण ने आरोप लगाया है कि ससुराल में अनीसिया पर जुल्म ढाए जाते थे। ससुराल में जुल्म ज्यादती और बदसलूकी का यह सिलसिला शादी के बाद ही शुरू हो गया था। दरअसल अनीसिया बत्रा और Mayank Singhvi की शादी करीब 2-2.5 साल पहले 23 फरवरी 2016 को हुई थी। Retired major general RS Batra ने धूमधाम से अपनी बेटी अनीसिया की शादी Mayank Singhvi से की थी। पेशे से बैंक इन्वेस्टर मयंक के साथ शादी करके अनीसिया शुरुआत में बेहद खुश थी, लेकिन जब वो मयंक के साथ हनीमून पर गई तो उसकी सारी खुशियां दर्द और आंसुओं में तब्दील हो गईं। आरोप है कि दुबई में हनीमून के दौरान ही मयंक ने अनीसिया से मारपीट की। अनीसिया के परिवार वालों के मुताबिक हनीमून पर मयंक की हैवानियत से अनीसिया भारी सदमे में थी। हालत यह हो गई कि अनीसिया को अलग कमरे में रहना पड़ा और फिर वो अकेले दुबई से भारत लौट गई। अनीसिया के घर वालों की माने तो शादी के चंद दिनों बाद ही उसके पति मयंक की सच्चाई सामने आने लगी थी। उन्हें पता चला कि मयंक अनीसिया को अक्सर मारता पीटता है। आरोप है कि Mayank Singhvi की पहले भी शादी हो चुकी थी, लेकिन यह बात उसने अनीसिया और उसके परिवार वालों से छुपाई। अनीसिया और मयंक के बीच आए दिन झगड़े होने लगे थे, यहां तक कि यह बात पड़ोसियों को भी मालूम हो गई थी।
इनके कुछ टाइम से डिस्कॉर्ड चल रहा था आपस में। यहाँ दोपहर को 2:30-3 बजे भी फिर इनका कोई झगड़ा हुआ है आपस में और she try to walk out of the house और वो घर के बाहर प्लांटर है, उसके साथ वो गिरी भी थी वहाँ पर। लेकिन किसी को उम्मीद नहीं था कि ऐसा कुछ हादसा घट जाएगा।
जांच में यह बात सामने आई है कि अनीसिया और मयंक का झगड़ा दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा था। पिछले महीने ही अनीसिया के परिवार वालों ने मयंक के खिलाफ हौज खास थाने में शिकायत की थी।
उन्होंने मयंक के अलावा उसके माता पिता के खिलाफ अनीसिया से मारपीट और गाली गलौज की शिकायत की थी।
पिछले महीने ये लोग, इसके हस्बैंड Mayank Singhvi, फादर राजेंद्र सिंघवी और मदर सुषमा सिंघवी स्टार्टिंग से इस पे टॉर्चर, मारपीट सब कुछ करते रहे हैं। उसके बाद फ्राइडे को मेरी बहन ने हम सबको मैसेज भेजा अराउंड 2 बजे कि प्लीज़ हेल्प, पुलिस को बुलाओ, इसने मेरे को कमरे में लॉक किया हुआ है एंड इसने मेरा फ़ोन लिया था, मेरे को अभी अभी फ़ोन वापस मिला है, so please help me, please call the police. और फिर अराउंड 4 o'clock इसका मैसेज आया कि he is because of him my life is going to go, मेरी ज़िंदगी ये ले रहा है आदमी, प्लीज़ इसको छोड़ना नहीं, ये आदमी रिस्पॉन्सिबल है मेरी लाइफ का। और उसके बाद पता नहीं इसने उसको धक्का मारा, क्या किया, बट इसने उसको जान से मार दिया है।
पुलिस जांच में पता चला है कि अनिस्या और उसके पति के बीच आए दिन होने वाले झगड़े की एक वजह थी अनिस्या की प्रॉपर्टी। अनिस्या ने अपना एक फ्लैट बेचा था। करोड़ों की इस डील के बाद भी पति पत्नी के बीच झगड़ा हुआ था। तो क्या करोड़ों की डील से अनिस्या की रहस्यमय मौत का कोई ताल्लुक है?
दिल्ली पुलिस की पड़ताल में एयर होस्टेस अनीसिया और उसके पति Mayank Singhvi के रिश्तों की कई परतें खुलकर सामने आई हैं। पुलिस को पता चला है कि दोनों के रिश्ते में दूरियां और तल्खियां बेहद बढ़ गई थीं। इस बीच एक और खुलासे ने पुलिस को चौंका दिया है। पुलिस को पता चला है कि अनीसिया ने हाल ही में अपने एक फ्लैट का सौदा किया था। दिल्ली के पौश इलाके में बने फ्लैट की डील करोड़ों में हुई थी। पुलिस ने दोनों के बैंक अकाउंट सील कर दिए हैं और अब यह पता लगाया जा रहा है कि प्रॉपर्टी की इस डील की वजह से तो झगड़ा नहीं बढ़ा था। पुलिस को उम्मीद है कि दोनों के बैंक अकाउंट की पड़ताल के बाद प्रॉपर्टी डील से जुड़ा कोई ना कोई राज जरूर सामने आ जाएगा। साथ ही पुलिस Mayank Singhvi के पड़ोसियों और सिक्योरिटी गार्ड से भी दोबारा पूछताछ की तैयारी कर रही है ताकि अनीसिया की मौत का पूरा सच सामने लाया जा सके।
पुलिस अब पंचशील पार्क के उस बंगले पर मौजूद सिक्योरिटी गार्ड और पास की ही बिल्डिंग में काम कर रहे लेबर से भी पूछताछ कर रही है ताकि ये पता लगाया जा सके कि घटना के समय Mayank Singhvi कहाँ था, क्या वो नीचे की मंजिल पर अपने घर में ही मौजूद था या फिर छत पर। हालांकि अब तक एक चश्मदीद ने पुलिस को बताया है कि दोपहर करीब 3 बजे के आसपास उसने Mayank Singhvi और अनीसिया बत्रा को एक साथ छत पर देखा था।
पुलिस ने अनीसिया का दोबारा पोस्टमार्टम भी कराया है ताकि मौत की मिस्ट्री को सुलझाया जा सके।
लेकिन अनीसिया के परिवार ने आरोप लगाया है कि पुलिस मामले का पूरा सच सामने लाने की बजाय जानबूझकर इन लोगों को परेशान कर रही है।
सिस्टर का आज क्रिमेशन था 12 बजे और पुलिस को पता था क्योंकि उनके साथ ही हमने प्लान किया था और हमें बोला गया था कि 2 बजे ही हेयरिंग होएगी और सडनली आधे घंटा पहले मेरे को बोला गया कि हेयरिंग अभी होने वाली है और आप आ जाइए। तो मैं अपनी सिस्टर की क्रिमेशन को छोड़ के I could not actually cremate my sister. तो अरेस्ट स्टार्टिंग में होना चाहिए था, 72 आवर्स के बाद हुआ और तब भी सिर्फ Mayank Singhvi अरेस्ट हुआ है, उसके पेरेंट्स को अभी भी कुछ नहीं बोला गया है। Whereas they are part of the FIR, both of them are there, there is stuff around that, but वो अभी भी बाहर।
कोर्ट ने डायरेक्ट किया है कि 14 दिन के लिए जुडिशल कस्टडी में रहेंगे। बहुत अभी तक स्लो किया है पुलिस ने और ये दुर्भाग्यपूर्ण है ऐसे केस में जिसमें हफ्ता पहले कंप्लेंट की गई है कि मुझे मारा जा रहा है, उस केस में पुलिस को प्रिवेंटिवली जाके ही लड़के को समन करना चाहिए था हफ्ता पहले, तो शायद आज जान नहीं जाती। पर पुलिस ने उस समय समन नहीं किया क्योंकि इन्फ्लुएंशियल आदमी है। और आज भी ऐसी हिस्ट्री के बाद, डॉक्यूमेंटेड कंप्लेंट के बाद, 100 नंबर पे कंप्लेंटों के बाद कि मुझे मारता है, उसके बाद भी पुलिस ने 72 घंटे अरेस्ट नहीं किया और फैमिली मेंबर्स को, मदर फादर को अभी भी अरेस्ट नहीं किया। ये एक अद्भुत चीज़ है क्योंकि नॉर्मल केस में पुलिस इमीडिएट अरेस्ट करती है और उसके बाद प्रोसीड करती है ऐसे केस में जहां पे डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है।
अनीसिया के भाई का आरोप है कि पुलिस ने इन लोगों को 2 बजे कोर्ट में आने को कहा था, लेकिन उससे पहले ही आरोपी मयंक को अचानक से पेश करके जेल भेज दिया गया। इतना ही नहीं, पुलिस ने मयंक के माता पिता को अभी तक गिरफ्तार नहीं किया है। इधर पुलिस की दलील है कि मयंक के माता पिता ने कोर्ट से 20 जुलाई तक की मोहलत ले रखी है।
Mayank Singhvi को अरेस्ट किया गया है और जुडिशियल कस्टडी के लिए भेजा गया है। इसमें जो main evidences in form of exhibits जो मौके से उठने थे और विटनेसेस जो एग्जामिन होने थे आने वाले समय में, उन सभी को एग्जामिन किया जाएगा। और 20 तारीख के बाद, क्योंकि 20 तारीख तक कंसर्न कोर्ट से पेरेंट्स को एग्जेम्पशन है टू ज्वाइन इन्वेस्टिगेशन, तो उसके बाद नोटिस इशू करने के बाद फैमिली मेम्बर्स को इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करने के लिए बुलाया जाएगा और उनका वर्जन कलेक्ट किया जाएगा कि इस पर्टिकुलर इंसिडेंट के बारे में उनके बयानात क्या हैं।
अनीसिया के पति Mayank Singhvi को कोर्ट ने 14 दिन की न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया है, लेकिन उसका परिवार और उसके दोस्त ये बिल्कुल भी मानने को तैयार नहीं है कि अनीसिया ने खुदकुशी की है, बल्कि उनका कहना है कि उसकी हत्या की गई है। फिलहाल फाइनल पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही मौत की सही वजह का पता चल पाएगा।
वाकई उस शहर में हर लड़की को डर लगता है। डर लगता है रात के अंधेरे में घर से निकलने में, डर लगता है अकेले कहीं जाने में। पता नहीं कब कहां कैसे कोई मनचला सामने आ जाए और फिर उफ, सोचकर भी डर लगता है, क्योंकि वो मनचले जितने बेखौफ हैं उससे भी कहीं ज्यादा खतरनाक है। देखिए ये sachi ghatna.
खौफ की ये तस्वीर सीसीटीवी कैमरे की है और इन तस्वीरों में कैद है शर्मनाक घटना। राह चलती एक लड़की के साथ पहले तो एक शख्स छेड़खानी करता है और जब लड़की विरोध करती है तो बाइक सवार लड़की को धक्का देकर फरार हो जाता है। तस्वीर यूपी के मुजफ्फरनगर की है। आप खुद इन बदमाशों की पूरी करतूत देखिए। दरअसल ये बदमाश एक ही गैंग के गुंडे हैं। मुजफ्फरनगर में इन दिनों ऐसा गिरोह सक्रिय है जो सड़कों पर लड़कियों के साथ छेड़खानी करता है और फिर मारपीट कर फरार हो जाता है। इसी गैंग की एक करतूत 11 जुलाई को सीसीटीवी में कैद हो गई।
मैं यही कहना चाहती हूँ कि अगर आज कानून सख्त होते, अगर उस लड़के को छेड़ने वाले लड़के के दिल में कोई थोड़ा सा भी डर होता तो वो ऐसी हरकत ना करता और लड़की सुरक्षा समेत अपने घर पहुंच जाती।
पुलिस और सरकार स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं लेगी, कुछ भी नहीं हो सकता हमारे देश का।
स्थानीय लोगों का कहना है कि बार बार ऐसी घटनाएं होने के बावजूद पुलिस कोई कार्रवाई नहीं कर रही है, इसलिए उन्हें अपनी सुरक्षा खुद करनी पड़ रही है। इसी के चलते जाट कॉलोनी की महिलाओं ने लाठी डंडे लेकर इलाके में गश्त करने का फैसला लिया है। मनचलों के खौफ के चलते स्कूल कॉलेज जाने वाली तमाम लड़कियां डरी हुई हैं। लड़कियों की मांग है कि आरोपियों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। sachi ghatna के लिए मुजफ्फरनगर से अभिषेक बेनीवाल की रिपोर्ट।
आज की sachi ghatna में बस इतना ही। मैं कल फिर आऊंगी आपके शहर की कुछ और सच्ची घटनाएं लेकर।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।